समर स्टार्ट हो गई है तो रिफ्रेशिंग summerdrink तो बनाना बनता है। मैं आज आपको इस वीडियो में छः तरीके के रिफ्रेशिंग summerdrink बताने जा रही हूँ, जो कि मैं बहुत ही सिंपल तरीके से बता बनाऊँगी और रिफ्रेशिंग रहेगा और टेस्ट तो पूछे ही नहीं। Hello friends, welcome back to my kitchen. मैं स्मिता आपका स्वागत करती हूँ मेरे किचन में। आज मैं बनाऊँगी छः तरीके के रिफ्रेशिंग summerdrinks, जो कि पीने में बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरे नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और इसी तरह अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मैं आपके साथ में शेयर कर पाऊँ। तो चलते हैं इसको बनाने के प्रोसेस में। यहाँ पे हम सबसे पहले बनाएंगे BLUE OCEAN. उसके लिए हम एक बर्तन में लेंगे तीन चम्मच चीनी, इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसका एक शुगर syrup बना लेते हैं। अगर आपके पास पिसी हुई चीनी है तो आप इस मेथड को स्किप कर दीजिए। अब यहाँ पे एक ग्लास लेंगे, ग्लास में डालेंगे एक चम्मच हम लोग नींबू और लेंगे दस से बारह mint leaves, उसको थोड़ा सा स्क्विश कर देते हैं। और अब इसमें डालेंगे दो चम्मच नींबू का रस, तीन चम्मच डालेंगे इसमें शुगर syrup, आधी छोटी चम्मच डालेंगे इसमें काला नमक और अब इसमें डालेंगे blue curaçao syrup. ये अमेज़ोन पे आराम से मिल जाता है। और इसमें डाल देंगे हम लोग sprite. और ये हमारा BLUE OCEAN बन के तैयार है। इसमें थोड़ा सा डाल देते हैं हम लोग ice क्यूब्स। ये हमारा BLUE OCEAN बन के रेडी है। बाज़ार में ये दो सौ से ढाई सौ रुपये में बनता है। मैंने इसको दस से पंद्रह रुपये में बना के तैयार किया है। तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना तो बनता है। WATERMELON का जूस बनाने के लिए हम सबसे पहले एक जार लेंगे। जार में एक बाउल हम लोग WATERMELON डालेंगे और यहाँ पे mint लीफ डाल देते हैं कुछ। दो चम्मच डाल देंगे हम लोग नींबू का रस, आधी छोटी चम्मच काला नमक, आधी छोटी चम्मच janjeera powder और इसको हम लोग ब्लेंड कर लेते हैं। और इसको अब एक बर्तन में हम लोग इसको छान लेंगे। और इस तरीके से मैंने इसको छान लिया है। और डायरेक्ट ग्लास में हम लोग डालेंगे ice क्यूब्स और ये डाल देंगे हम लोग अपना जूस। ये हमारा WATERMELON JUICE बन के रेडी है। आप देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है। ये आप अपने गेस्ट को दीजिए, उनको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा और बच्चों को भी। अब हम लोग बनाएंगे VIRGIN MOJITO। उसके लिए एक ग्लास में हम लोग डालेंगे नींबू के कुछ क्यूब्स, पुदीना के पत्ते, इसको भी स्क्वैश कर लेते हैं। अब इसमें डालेंगे तीन चम्मच हम लोग शुगर syrup, आधी छोटी चम्मच काला नमक, बर्फ़ और डालेंगे इसमें ड्यू।
और थोड़ा सा इसमें डालेंगे हम लोग सोडा भी। ये हमारा VIRGIN MOJITO बन के तैयार है। ये आपको और आपके गेस्ट को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है और आप इसको ठंडा ठंडा सर्व कीजिए। अब हम बनाएंगे मसाला THUMBS UP। उसके लिए एक गिलास में हम लोग डालेंगे ice क्यूब्स, दो च, एक चम्मच डालेंगे हम लोग नींबू का रस, आधी छोटी चम्मच काला नमक, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर और इसमें डालेंगे THUMBS UP। और ये हमारा मसाला THUMBS UP बन के रेडी है। आप और आपकी फैमिली इसको एंजॉय कीजिए ठंडा ठंडा। और अब हम लोग बनाएंगे FRUIT PUNCH। उसके लिए हम लेंगे, यहाँ पे मैंने लिया है मैंगो का जूस, जो ये नॉर्मल जूस आते हैं ये वही जूस है। एक कप लेंगे मैंगो का जूस, एक कप लेंगे ऑरेंज जूस, एक कप लेंगे apple juice, pineapple juice लेंगे एक कप। और अब हम लोग मिक्सर जार में दो चम्मच हम लोग डालेंगे वनीला आइसक्रीम और इसको ब्लेंड कर लेते हैं। और इसमें हमको कुछ भी नहीं करना है, इसको डायरेक्ट हम ग्लास में डाल देंगे और इसमें डाल देते हैं कुछ ice क्यूब्स। ये ठंडा ठंडा आप अपने बच्चों को दीजिए, आप भी इंजॉय कीजिए, बहुत ही ज़्यादा ये अच्छा लगता है पीने में। ये हमारा FRUIT PUNCH बन के रेडी है। JEERA SODA के लिए सबसे पहले एक ग्लास में हम लोग डालेंगे दो चम्मच ice क्यूब्स, इसमें डालेंगे डेढ़ चम्मच janjeera powder, आधी छोटी चम्मच काला नमक, इसमें डालेंगे कुछ mint leaf, इसमें डालेंगे नींबू के कुछ क्यूब्स कटे हुए, दो चम्मच डालेंगे हम लोग lemon juice, आधी छोटी चम्मच जीरा भुना हुआ और इसमें डालेंगे ड्यू। और ये हमारा JEERA SODA बन के रेडी है। इसको थोड़ा डेकोरेट कर देते हैं। ये आप और आपके गेस्ट इसको अच्छी तरीके से एंजॉय करें, जो बहुत ही ज़्यादा रिफ्रेशिंग लगता है पीने के बाद ये। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरे ये जूसेस पसंद आए होंगे। तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरे नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और इसी तरह अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मैं आपके साथ में शेयर कर पाऊँ। और अगर आपको मेरे से कोई रेसिपी जाननी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, मैं पूरी कोशिश करूँगी वो रेसिपी मैं आपके साथ में शेयर कर पाऊँ। तो आपसे मैं मिलती हूँ अपनी अगली रेसिपी के साथ में। Thank you.